Hello everyone, welcome to our YouTube channel Science Explored. Human body ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है। ह्यूमन बॉडी को हंड्रेड से भी ज़्यादा मिनरल्स और विटामिन्स की ज़रूरत है ताकि वो प्रॉपरली काम कर सके। हमारे बॉडी के लिए जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मिनरल है वो है calcium, sodium, potassium, chlorine etcetera. इनमें से जो calcium है वो हेल्दी bones और टीथ के लिए ज़रूरी है। Also blood clotting, muscle contraction, proper nerve functioning, इन सारे कामों के लिए calcium इम्पॉर्टेंट होता है। बट ये calcium बॉडी में बहुत ही कम अमाउंट में एब्सॉर्ब किया जाता है। सो, इस calcium को एब्सॉर्ब करने के लिए vitamin D की हेल्प ली जाती है। Vitamin D helps to absorb calcium and phosphorus from food into intestine. Vitamin D हमें कई सारे सोर्सेस से मिल सकता है, जैसे कि सनलाइट है, cheese, milk, yogurt, fish, egg etcetera. अगर कोई vitamin D का प्रॉपर इंटेक नहीं करता है, मतलब अगर कोई प्रॉपर अमाउंट में vitamin D को नहीं कंज्यूम करता है, जनरली अगर वो छोटा है, तो उसके bones में calcium और phosphorus की लेवल बैलेंस नहीं रह पाएगी और उस पर्सन को एक डिसऑर्डर होने का चांस बढ़ जाएगा, जिसका नाम है rickets. तो आज हम इस वीडियो में इसी डिसऑर्डर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि है rickets. इसमें हम इसके causes, symptoms, Diagnosis, ट्रीटमेंट और, और भी कई सारे पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। Rickets के ऊपर एक कॉमन क्वेश्चन नेट पे ऑलवेज सर्च किया जाता है कि rickets किसी भी एज में हो सकता है या फिर ये सिर्फ किसी पर्टिकुलर एज में ही होता है। So rickets is most common in children who are between six and thirty six month old. तो चिल्ड्रन ये हाई रिस्क पे होते हैं क्योंकि वो ग्रोइंग फेज में होते हैं। अगर vitamin D उन्हें कम मिलता है तो calcium और phosphorus उनके bone में एब्सॉर्ब नहीं होगा और bones की प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाएगी और उन्हें rickets होने के चांसेस बढ़ जाएंगे।
तो क्या समझे? Rickets is a childhood bone condition, मतलब ये ज़्यादातर छोटे बच्चों में दिखाई देता है और इसमें bones ये सॉफ्ट ही रहेंगे, जिससे उनके फ्रैक्चर होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और इसमें bone की प्रॉपर ग्रोथ ही नहीं होती और bone को प्रॉपर शेप भी नहीं मिलेगा और bones में इरेगुलरिटी दिखेगी, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हो। तो calcium एब्सॉर्ब ना होने के कारण bone को प्रॉपर शेप नहीं मिलेगा, तो ऐसे कंडीशन को हम rickets कहेंगे और ये ज़्यादातर छोटे बच्चों में दिखाई देगा। अभी हम rickets होने के क्या कारण हो सकते हैं ये जान लेते हैं। सबसे पहला और मेजर कारण है लैक ऑफ vitamin D. अगर छोटे बच्चों को vitamin D प्रॉपर अमाउंट में ना मिले तो rickets होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। vitamin D ऑब्टेन करने के दो ही मेजर सोर्स हैं, पहला है सनलाइट और दूसरा है फूड। अब सवाल ये है कि जो सनलाइट है ये vitamin D को कैसे प्रोड्यूस करता है, तो इसका आंसर सुनिए। हमारी जो स्किन होती है ये स्किन vitamin D को प्रोड्यूस कर सकती है, बट ये कब पॉसिबल होगा? जब हम सनलाइट के कांटेक्ट में आएंगे तभी स्किन ये vitamin D को प्रोड्यूस कर सकेगी। बट अगर हम बच्चों को सनलाइट में जाने से रोकेंगे, उन्हें हर बार सनस्क्रीन लोशन लगाएंगे, तो वो सनरेज को ब्लॉक करेगी और बॉडी vitamin D नहीं बना पाएगी। ऑल्सो जिनकी स्किन डार्क है उन्हें भी सनलाइट एब्सॉर्ब करने में दिक्कत होती है। दूसरा vitamin D का सोर्स है food. For example fish oil, egg yolk, fatty fish, milk, some juicy fruits etcetera. ये तो हुआ पहला रीज़न जो कि है लैक ऑफ vitamin D, तो जिससे rickets हो सकता है। रिकेट होने के पीछे जेनेटिक फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। This may be hereditary. अभी हम rickets के क्या सिम्टम हैं ये जान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत से symptoms बताए हैं। तो सबसे पहला है bone pain. Next bone that grow slowly. अगर किसी बच्चे में bone की ग्रोथ अगर स्लो हो रही है तो ये एक सिम्टम हम बोल सकते हैं rickets का। नेक्स्ट है कर्व लेग। अगर लेग की प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो रही है, अगर वो कर्वली ऐसे ग्रो अगर होते हैं तो ये एक रिकेट का सिम्टम है। Next muscle weakness, bones that are soft and break easily. अगर कोई बच्चा गिरने से, थोड़ा सा गिरने से भी अगर उसके bone फ्रैक्चर हो रहे हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है और इसे हम सिम्टम बोलेंगे rickets का।
नेक्स्ट है लार्ज फोरहेड। अगर नॉर्मली जो फोरहेड है, अगर उनसे किसी का फोरहेड अगर बड़ा है तो ये एक सिम्टम है। Next is an unusual shape to the ribs and breast bone. अगर रिब्स का प्रॉपर शेप नहीं है तो ये एक सिम्टम है। और लास्ट है wide joints in the elbow and wrist. अगर किसी का एल्बो के जो जॉइंट्स है वो अगर बड़े हैं तो ये भी एक rickets का सिम्टम हो सकता है। तो ये कुछ बेसिक सिम्टम होते हैं rickets के। डॉक्टर rickets के Symptoms देख के और पेशेंट की लाइफस्टाइल जान के, जैसे कि उसका डाइट और वो सनलाइट के कांटेक्ट में कितनी बार आता है, ऐसे कुछ बेसिक क्वेश्चन से डॉक्टर rickets को डायग्नोस कर सकते हैं। Symptoms जानने के बाद डॉक्टर्स कुछ टेस्ट रिकमेंड कर सकते हैं, जैसे कि ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट से calcium और phosphorus की लेवल चेक की जाती है। Rickets के Diagnosis की सेकेंड टेस्ट है an arterial blood gas test. इसमें ब्लड की एसिडिटी चेक होती है। थर्ड टेस्ट होती है एक्सरे। यहाँ पे bone का स्ट्रक्चर और शेप इस टेस्ट में देखा जाता है। और लास्ट टेस्ट है Diagnosis की बोन बायोप्सी। इसमें पेशेंट का बोन सैंपल लेके कैंसर या एबनॉर्मल सेल को डायग्नोस किया जाता है। तो डॉक्टर ये कुछ बेसिक Diagnosis के टेस्ट rickets के पेशेंट को रिकमेंड कर सकते हैं। अब Diagnosis के बाद इसकी ट्रीटमेंट क्या होती है ये हम जान लेते हैं। तो यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखा है तो इतना वीडियो देखने के बाद आप खुद ही इसकी ट्रीटमेंट बता सकते हो। तो vitamin D, calcium और फॉस्फेट का इंटेक पेशेंट ने बढ़ाना चाहिए, क्योंकि हमें पता है calcium और फॉस्फेट का इंटेक ना लेने से प्रॉपरली bones की ग्रोथ नहीं होगी। तो सिंपल इसकी ट्रीटमेंट क्या होगी, vitamin D, calcium और फॉस्फेट का इंटेक बढ़ाना। डॉक्टर पेशेंट को vitamin D सप्लीमेंट भी सजेस्ट करेंगे। साथ ही साथ डॉक्टर पेशेंट को सनलाइट का एक्सपोजर बढ़ाने का सजेस्ट करेंगे और उन्हें प्रॉपर डाइट भी बताएंगे। तो सबसे सिंपल उसकी ट्रीटमेंट क्या है, सनलाइट में बैठना। तो ये है इसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट। अभी हम देखेंगे इसके रिस्क फैक्टर क्या है। तो सिंपल है, अगर हम vitamin D का इंटेक नहीं लेंगे तो इसका रिस्क फैक्टर बढ़ जाएगा। अगर हम सनलाइट में ज़्यादा देर तक नहीं जाते हैं या फिर हम जाते नहीं हैं तो rickets होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और vitamin D का सप्लीमेंट अगर प्रॉपरली नहीं लेंगे कोई तो उन्हें भी rickets होने के चांसेस बढ़ जाएंगे।
लास्टली यहाँ पे मैंने कुछ कॉम्प्लिकेशंस बताए हैं। अगर rickets पे प्रॉपर ट्रीटमेंट प्रॉपर टाइम पे ना की जाए तो क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो सबसे पहला तो प्रॉब्लम आप समझ सकते हो कि bones दैट ब्रेक इजीली, तो बोन इजीली ब्रेक हो जाएंगे क्योंकि वहाँ पे calcium की अब जो लेवल है वही कम हो गई है, तो इस वजह से बोन इजीली ब्रेक हो जाएंगे। bones को प्रॉपर शेप नहीं मिलेगा। कभी-कभी हार्ट प्रॉब्लम भी हो सकते हैं, किसी को निमोनिया भी हो सकता है। तो ऐसे कुछ कॉम्प्लिकेशन किसी-किसी पेशेंट में दिखाई दे सकते हैं अगर वो प्रॉपर टाइम में अगर उसके ऊपर ट्रीटमेंट ना ले तो। तो ये हुआ कंप्लीट rickets के बारे में। तो आज हमारा वीडियो यही तक था। अगर ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.